करें इसमस्ता हैं विरेंदर जी स्वागत है आपका हां बात अचीन अचीन से नमक का पुरूज वहां गुरुजी जो सुवाल किया थाना एक नमक के बारे जहिए, उसमें नहीं नहीं पाइक है कौन Hi Matter लेना है काला नमक लेना है, सेंदा नमक लेना है, या डेल वाला लेना है, एक ऐस आयरेदी थान, वहाला कि रीक है, इसमें कौन सा नमक छहिए है? और एक स्वाल यह था गृरुझी वह तो इस अपके गार भाष्य चे बारों को पूछा था आपको को इस नहीं पर आधा था, आप में भी पाया था यृरू अइक पर समझ ने पायाता, आप में बटाता था था आप जो छिक शर्का बनाना होता है तो इसमें हम छाज एक्षा दो में प्रमबा मिला सकते हैं जिसे सिर्कड़ के बनाना हो आप बताते और इसको बाईटी मेर्ग बेते हैं यह सवाल है गुरू जी और एक यह है कि यह गुलाब जल और फिटकरी का आपने कल जो बताये था इसके बारे हम पूछाएं जी जी तामा नहीं मिला सकते सिरके में तामा नहीं मिला सकतेどう बतरनाक रेक्शन करता है और तामा दरसल जहरीला होता है इसको बस किसी भी आसइड वे यह ना नमक डाल सकते इसमें ना कुछ और ऐशा आसईड तामा उससे रियक्ट करके जो लिक्विड बनाता है वो जहरीला होता है तो तामा तो नमक के बारे मैंने आपको बता देंगे नमक किया तो बहुत होते हैं लेकिन मैंने कभी ये नमक नहीं बता है मैं हमेशा नमक जैतुन की सिफारिश करता हूं नमक जैतुन आप लिख ले नमक जैतुन असली ये स्वाद में नमकी नहीं होता इसकी पहचान है देखने हैं बिल ये मैंने बताया था मुझे याद है कि गॉन चिलगोजा चिलगोजे का गॉन चिलगोजा एक ड्राइफ फूट है जो जितने दनिया में ड्राइफ फूट है उनमें सबसे महंगा आता है और उसका गॉन उससे भी महंगा आता है लेकिन दजबीस उरुपे रोज की दवा से ज गले कॉलर रभी शंकरी स्वागत है आपका है अलो जी सर ए स्वागत है आपका प्युह घंकम наш थक्रूप्टि ह쁜 है यह 20 वा आपका है आपकुप कब बूद पूरर संद्धोरिय को हुआ बाइजान मैं आप से 2019 से जुड़ा हुआ हूँ आपके कंपनी से और आपके प्रोडेस्ट को देखते रहता हूँ आपके जो बताते रहते हैं नुक्से वो नुक्से भी देखते रहता हूँ बाइजान और लोगों को वो नुक्सर भी बताता हूँ और आपके कम्पनी से दवा बुला करके भी देता हूँ इसमें हमारी यो बहन रेखा है 36 नमबर उनके मद्दम से बुला के मैं बहुत से रख्यों वालों को सुधा चुका आपकी जयतुन का सिर्का है काला गोंद है या गोंद है आईसे जो चीज लगती है वो चीज बुला कर देते रहता हूँ भाईजान कितने लोगों को फाइदा पहुचा होगा आपने कम से कम भाईजान दस्ते बार आजमी ठीक होगे हो गए बहुत बहुत शुक्रिया आपने लोगों की सेवा की अपना नंबर लिखवाना फोन काटना नहीं हमारे मीडिया कर्मी आपका नंबर लिखेंगे बात होने के बाद काट ये नहीं तो हमारे मीडिया कर्मी आप से संपर्क करेंगे आपका इंटर्व्यू और सब कुछ चीन नमक शिव रंजनी और नमक जैतून और नमक कलोंजी ये तीनों चीजे एक सा काम करती है जहां नमक जैतून की जरूरत पड़े महाँ पर आप इसे एक चुटकी एक वक्त में इस्तिमाल कर सकते हैं और ये भी वही सलायते रखता है जो नमक जैतून और नमक कलोंजी में है अगले कॉलर है हमारे साथ बात कर लेते हैं हरियाडा से है निर्मला जी स्वागत है आपका यहिए नमस्कार मैम जी नमस्कार मैम नमस्कार भाई साथ स्ल ₹प जी। जयेहीं स्रागएत है हमारी बेल का सर मेरा आपस एक प्रसन है सर जी मेर मेरे नड़का है सर उस की ओमर चोड़गा,ецह बाल है उस पोना अच दर्द रहता है और आंखेड बारी बारी पामार में लेत आंखों में चीके और अक प्रसन मेरा है जो मेरे कॉना पी तो जादा बनता है, सर, जाकि में खाती हूं तो मेरे कॉना खच आ रहा रहा थी है, और ख़ड़ना हमने होता है, सर. ठीक है जड़ी के बच्चे को अगर नजला वगेरा रहता है और नजला हुआ खासी हुई बलगम हुआ और उसको ने कोई दवा ले ली एंटियलर्जिक तो वो सब कुछ सुखा देती है नसों में बलगम को सुखा देती है तो अगर ऐसा होता है तो बलगम निकालने की दवाएं कफ निकालने की दवाएं डॉक्टर से लिया अपने जिससे आप लाज कराते हैं तो वो निकलते ही आपका बच्चा तंद्रुस हो सकता है और इनका सवाल पित जादा बनता है पित जादा बनता है एसलिटी कब्स तो दिखें बहुत अच्छा ने उसका है सॉफ सॉट जीरा अजवाइन धनिया मेती मेती का दाना एक बार और बोलता हूं आप लिखें लें सॉफ सौगिराम सौट सो गिराम सौफ सौट जीरा जवाइन सो सो गिराम और धनिया और मेति का दाना सो सो गिराम इन सब को पौडर बना के घर में रखा करिए किसी को भी आजीरात को दुरूद पड़े तो बड़ा काम आता है और एक आता है नमक जैतुन यह नमक अलग टाइप का नमक है, देखने में नमक जैसा, लेकिन स्वाद में नमकी नहीं होता, एक चुटकी नमक जैतुन, दो गिलास पानी में मिलाना, और इस पानी से आप यह जो छह चीजों का पाउडर बनाया है, इसको खा कर पानी पी लें, बस दिन में एक बार, का? जी डीडी रादा सौमी, जी डीडी रादे माम, जी में दीपा बोल लही हूँ, परे दो सवाल नहीं दी, प्लीज आप अच्छे से लिख लीजिए, बिल्कुल, जी मेरे ना एक जीजा जी के स्वी लिए सवाल है, चोकि मैं उनको किसी कोई निसके बताती रहती है, तो बहुत ना फाइदे करते हैं, तो वो बोल ले थे मेरे लिए भी पूछना, तो उसकी एज है 21 और उनको 15 सालों से शुगर है, लेकिन अब उसको जैसे सुबह उठते हैं, तो एक दम इतनी पिया होती है, शरीर में बहुत कमजोरी महसूस होती है, और बजन है उसका 80 एज, उनको शुगर है, तो वो बोल लेते हैं, मेरे लिए पूछना कि जैसे सुबह उठता हूं, तो बहुत पी रहा होती है, शरीर में और कमजोरी भी बहुत लगती है, और वजन भी बढ़ा हुआ है, तो वो बोल लेती है, जैसे नापने सर से पूल सूंगी आपके लिए, तो सुबहश हम बहुत चीकती है, और बहुत सर्टी बनी रहती है, और बोल लेती है, मेरे लिए पूछना कि नॉर्मल डिलेवरी कैसे होगी, तो मैं उसको अपना हूं, इनका ठीक है, मैं पूछ के बता रही हो उने सर पे, पहले भी बहुत उनको फायदे हुए हैं, तो वो ब बिलिडिंग शुरू हो गई थी, फिर आपने मुझे से नुसका पूछा था, डॉक्टर ने मना कर दिया था नहीं हो सकता, फिर मैंने नुसका बताया था, फिर वो बच्ची अच्छी हो गई थी, मैं इस तरफ से प्यार करना उसको, और कोशिश करें, नॉर्मल डिलेवरी हो, अब जो नवा महीना लगेगा, तो इस बच्ची से सब वो काम कराईए, जो नौकरों से कराते हैं आप, यानि जालू पहुचा लगवाना, बच्ची को शायद बुरा ना लगे, क्योंकि वो भी मुझे दरूर प्रेम करती होगी, और कपड़े दिलवाई, जबीने रखे, तो ये दो काम कराने शुरू कर दीजें उससे, और जब जो डेट डाक्टर ने दी हो, उसकी उस डेट पर, उसको जो बेकार सा गुल नजर आता ना, काला सा, पुराना सा, बकवास सा, वो गुल घर में रखी है, जो डाक्टर ने डेट दी है, उस डेट से एक दिन ऐसे 50 गिराम खिलाना फिर अगले दिन 50 गिराम या 100 गिराम खा ले किसी तरह और खूब पानी पिये आपकी बच्ची को बहुत नॉर्मल डिलिवरी हो सकती है और जीजा जी के लिए देखिए आपको तो पता ही है अगर दर्द है तो गौंसिया देना है आदा आदा गिराम द लेखिए करें और यह तो कौन जामुन आपको पता है होत असरदार है एक एक चुटकी दो बार दिया करां है काने से पहले देना बेहतर है एक यह जड़्य ज्यादा न देंर दो बार से doc now तो उनको भी फायदा होना मुम्किन है तरटन तन्हा जी स्वागत है आपका नमशकार नमशकार सर जय भारत ठकी मैं जय हिन जय भीम और आपकी वी जय रतन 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 वालों की वी जय रंगीला की बीजे रतन की भी जी, मेरा मिजाज, सारीडिक मिजाज सर्द है साय, ठीक है साय, और लोगों का विचार है कि मेरा मिजाज घर्म है, लेकिन मैं ये भी बताता हूँ, जब आप देखते कोई शुरुता की बात पर, कोई लिसनस की बात पर आप जब भावुक होते हैं, तो मैं भी भावुक हो जाता हूँ, मेरे भी आथे भर आती है, मैं कोई धारवाई देखता हूँ, तो कोई ऐसा चनाता है, कोई फिल्म देखता हूँ, तो मेरी आथे बार बार भर आती है, मैं नहीं जानता की, मेरा अखल में मिजाज क्या है, सारीडिक मिजाज तो सर्द है जानता हूँ मुझे तकलीफ होती है थोड़ी बहुत शादी वगरा कि दोस्तों को ये आशा रहता है मुझसे कि मैं उनके हर बात पर जी हुजुरू करूँ करूँ कोई भी गलत बात हो तो मैं उसमें हां में हां मिलाओं लेकिन मेरा वो मिजाद मुझस समें घर्म हो जाता है मैं ठीक सामने है उनके चेहरे के सामने है जो तुक मैं कहा देता हूँ कि नहीं है गलत है और ये तो अब जाने बता चुका हूँ कि मैं भावुक हूं अंदर से तो ये मौसम चेंज हो रहा है सर मैंने उन्ना लिशोडा और अल्टी और पीपर इसका डेल सो के रेशियो से पनाया हूँ आँ जो पूरा खा सकता हूं या बचने पर किसी को दे भी सकता हूं और दूसरा प्रस्ने से मेरा एक हवीद है बच्पन का जी वो थोड़ा सा योन शक्ति वो कहरा आज ही फोना आता रांती से बुला मैं कुछ कम हो रहा है तो उसके बारे में कुछ बताईएगा चीक्यों हाँ देखिए मिज़ाज जो है इनसान का वो उस चीज़ पर निर्भर है कि अगर आप को नजला खासी बलगम चीके अक्सर आती है और जल्दी आप किसी रोग में गरस्त हो जाते हैं तो आप सर्द मिज़ाज है चाहे गुस्सा आपको कितना ही आता हो तो गुस्से से मिज़ाज का कोई तालुक नहीं है और समझ लिज़े कि आपको बार बार बलगम खासी चीके रहती है तो आप थंडे मिज़ाज के हैं और आपके अंदर इम्मुनिटी यानि रोग पिर्ती रोधक शमता कम है ये तैशुदा बाते युनानी और आईरवेद की और वो मिज़ाज का अगर बात करें जो भावक होने वाली बात है तो उस मिज़ाज में आप मुझ जैसे है समझे ये हमारी दोनों चीज़े मिलती है इसलिए हम एक दूसरे को पसंद करते हैं तो वो मेरा भी हाल है कि मैं बिल्कु जवान था फिल्म इल्मों का बड़ा शौक था मैं चला गया पिक्चर द जज़बाती सीन तो मैं तो इतने बुरी तरह रो रहा था और वह सब लड़की मुझ पहस रही थी तो यह हमारा मिज़ाज है आपका और हमारा मिज़ा भागवान की तरफ से रोने वाली आंख को भगवान बहुत पसंद करता और یہी आख अगर अपने रभ के आगे रोये ब बहुत जो चाहो भगवान से मनवा लो और अगर वक्त ऐसा हो कि रात के बारा बजे के बात का जब सब सो चुके हो और आप उटके सजदे में उससे कुछ जो बाते करूब हैं तो उसकी सरगोशियां भगवान के हां होती हैं जो आप यहां बोलते हो महां सुनाई देता है या यह वो वक्त है जब आप अपने रफ से सब कुछ मनवा सकते हो और खुद्दार होना बहुत अच्छी बात है अगर कोई चापलूसी करना चाहे तो यह मिजज नहीं है आपका आप नहीं कर सकते हैं आप मर जाएंगे चापलूसी नहीं करेंगे और एक शेर यादा रहा है क अपनी कज कुलाही पर कज कुला कहते हैं पहले कुला बानते थे ना ऐसे तो वो थोड़ा से टेड़ा होता था तो उसका एक मतलब होता था कि मैं चापलूस नहीं हूं जो टेड़ा साल लग बानते थे नाज है अपनी कज कुलाही पर चापलूसी मेरा असूल नहीं है डू एक सवाल रहे है, उननाव लिसोड़ा, अलसी वालेक नुसका बनाया है नोने? यह, यह, वो आप इस्तमाल कर सकते है, और इस्तमाल कर आपताया है, तुर्य दोबारा बना लेना, आपक तो मिजाज है लोगों की खिर्मत करना, कितने लोगों को आप अच्छा कर चुक हैं, तु मिजाजा मौत दिल या गरम हो चायेगा, और आप फिर सदी के या इन रोगो उसे जल्दी गिरस्त नहीं हुआ करेंगे बलकुल